और आप सब के प्यार को देखते हुए, उनके जुनून को देखते हुए मैं आप सभी का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ, आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ। और मनु के ऊपर आपका आशीर्वाद हमेशा यूं ही बना रहे, मैं आप सबसे यही प्रार्थना करती हूँ, भगवान का दिल से धन्यवाद करती हूँ जिन्होंने आज मुझे इतना बड़ा दिन दिया देखने के लिए। आप सभी को मेरा नमस्ते। कैसे हैं आप सभी? बेटा भगवान ने जैसे शादी के शादी होते बेटा दे दिया था, तो मुझे मेरी यही तमन्ना थी कि मेरे घर में एक बेटी आए। मैं भिवानी कॉलेज में ओटी करती थी, तो भगवान ने मुझे सरप्राइज दिया कि बेबी आने वाला है। कॉलेज में अलाउड नहीं था एडमिशन की, ऐसे प्रेग्नेंट इसको एडमिशन नहीं देंगे, तो बहुत ऐसे चक्कर लगाए। इवन ये आ गई, मुझे पता नहीं था, दो महीने से बाद में पता चला कि मेरे पेट में बेबी है। तो मैंने भगवान से भगवान से मैंने ये कहा कि भगवान मुझे बेटी दे दो, क्योंकि मैं अपने बेटे को भी बेटी के कपड़े पहनाती थी, वो छोटा था तब। मुझे बेटी ही चाहिए, मुझे मेरे घर में लक्ष्मी चाहिए, क्योंकि घर में बेटी होती है तो वो घर चहकता है। मैं देखती हूँ ये बाहर जाती है, बेटा घर पे रहते हैं, पति घर पे रहते हैं, तो घर में रौनक नहीं होती है। जब दोनों घर में रहते हैं तो हमारे घर में इतनी खुशहाली, इतने हंसते बोलते हैं, हम पूरे दिन हंसते रहते हैं। तो वो चीज मैंने देखा, ये बाहर चली जाती है तो मेरे घर, घर की रौनक खत्म हो जाती है। इसलिए हर घर में बेटी तो जरूर होना ही चाहिए। और कुछ मेरी बिल्कुल जिस जैसे मैंने बहुत माओ से ऐसे सुना है कि मेरे घर में मैं बेटी चाहती थी लेकिन भगवान ने बेटी नहीं दी, तो मैं उनको बोलती हूँ कि आपके घर में बेटी के रूप में बहू आएगी, आप उसको अपने बेटे की जितना ही प्यार दीजिए। तो शुरुआत में बस यही था कि बस भगवान ने दो बच्चे दिए, इनकी कोई ख्वाहिश है मुझे इनकी मना नहीं करनी है। आज तक शायद जब से पैदा हुई है और अब तक हुई है, शायद आज तक इसने जो मांगा मैंने इसको शायद नहीं दिया हो, ऐसा नहीं हुआ है मेरी लाइफ में। अभी तो एक सरप्राइज भी हम आप लोगों के लिए कर रहे हैं, वो अभी बताऊंगी नहीं, किसी भी वे में नहीं बताऊंगी, क्योंकि आप एक, एक बड़ा ही सरप्राइज हम आपको देंगे ओलंपिक के बाद में। ये इसको जो चाहत होती है इसकी मुझे ये करना है, इसके लिए वो बड़ी तैयारी इसने कर रखी है ऑलरेडी, उसने तैयार कर लिया, बस वेट है कि ओलंपिक हो जाए, उसके बाद में हम अक्टूबर नवंबर में आप लोगों के सामने वो एक शो रखेंगे और मनु उसको प्रेजेंट करेगी। तो बस आप लोगों से यही दुआएं हैं और आप अपने बच्चों के साथ जुड़ते रहिए, क्योंकि मैं गुरुकुल में पढ़ी थी तो वो गुरुकुल के मेरे संस्कार थे। गुरुकुल में हमें इतना एक फौजी, फौजी की जो लाइफ होती है उसी तरह से हमें मेंटेन किया जाता। तो सुबह चार बजे उठो, रात को दस बजे सो जाओ। मैंने स्कूल में भी पंद्रह साल काम किया है। माइक पे जैसे मैं बोलती हूँ थोड़ा सा मुझे हेजिटेशन होता है अंदर से, नहीं बोल पाती हूँ, तो अपने आप को मैं आगे के लिए तैयार करूंगी कि कुछ बातें मेरे जहन में होती हैं आप लोगों के समक्ष में वो प्रस्तुत करूं, ताकि एक माँ को हिम्मत मिले। मैं पढ़ी ससुराल में आई गांव में, तो मुझे काम पे लगा दिया। तो मैं मेरे पति को बोलती थी यार मैं भैंस का गोबर डालने तो मैं नहीं आई थी, मैं पढ़ी थी, कुछ मुझे करना है।
<laughs> मुझे कुछ करना है, मैं ये काम में मुझे खुशी नहीं मिलती है। तब मैंने प्राइवेट एक कॉलेज ज्वाइन किया, उसके छः महीने ही मेरा selection OT OT you know OT oriental training जो एक बीएड माफिक होती है, मेरे करते ही उसको बंद कर दिया था। तो धीरे धीरे अपने आप को थोड़ा सा ऊपर निकाला कि मुझे गांव में ही रह के ये सब चीजें नहीं करनी है। फिर स्कूल का प्लान किया कि एक स्कूल खोल लेते हैं, उसमें बच्चों को पढ़ा। प्राइवेट में तो ये था कि नहीं प्राइवेट प्राइवेट में जाएगी, थोड़े से पैसे देंगे, पूरे दिन ऐसे तुम्हें खींच के रखेंगे। तो फिर खुद का स्कूल खोलने का मन हुआ तो खोला। फिर मैंने वहाँ पंद्रह साल मैंने मेहनत करी, बच्चों को वो मैंने सब दिया जो बच्चों को चाहिए होता था। आज ही बच्चे मेरी इतनी रिस्पेक्ट करते हैं, मैं जहां भी जाती हूँ बच्चे मुझे देखते हैं, आके मुझे मेरे पैर छूते हैं तो एकदम ऐसे डर जाती हूँ किसने आके मेरे पैर छुए, मैम आप हमें भूल गए। मैं उनको बोलती हूँ बेटा तुम लोग बड़े हो गए हो ना, तुम्हारे दाढ़ी मूछ आ गई, मैं तो वैसी की वैसी रहूंगी, शायद मैं तुम्हें नहीं पहचान पा नहीं पहचान पाती। तो बस मेरा यही टारगेट है कि जहां से हम, जहां भी हम जुड़े, जहां किसी भी एक इंसान से भी जुड़ते हैं तो भी वहां अपनी छवि को छोड़ के आओ। तो मैं तो हजार बच्चों से जुड़ी, वो बच्चे आज भी मुझे बड़ा याद करते हैं। मैं स्कूल को छोड़ के आ गई, पेरेंट्स बोले कि आप नहीं है तो हमारे बच्चे भी स्कूल में नहीं आएंगे। तो बच्चों से जो दिल से जुड़ी हुई हूँ, और मेरा यही है कि मैं अभी अपनी जैसे बच्चे बड़े हो गए बोलते मम्मी आप कुछ करो, तो दोबारा से फिर मैं स्कूल में बच्चों से जुड़ूंगी, उनको अपनी संस्कृत की जो मेरी पढ़ाई है, जो मैं बच्चों को देना चाहती हूँ, मेरा ज्ञान है वो देना चाहती हूँ, वो उन, उन तक पहुंचा पाऊँ, ताकि मेरी वजह से बच्चों को कुछ ज्ञान मैंने दिया, अपने छोटे से ज्ञान में से मैंने बच्चों को कुछ ज्ञान दिया। यही मेरा माहौल था कि स्कूल में जब माएँ अपनी बेटियों को घर से बाहर नहीं निकालती थी, मैं उन माओ को मीटिंग में बुलाती थी कि एक बार आप आइए जी, मेरे हस्बैंड फौज में है, मैंने कहा मेरे भी नेवी में है, हम माओ को थोड़ा सा हिम्मत रखना पड़ेगा तभी हमारे बच्चे, हम हम एक माँ ये दिखाएंगे कि हमारे पति बाहर नेवी की जॉब करते हैं, हमने अपने घर में बच्चों को संभाला है, तो आप सब दीजिए जो बच्चे को चाहिए होती। मैंने उन माओ को जो कभी घर से नहीं निकली थी उनको घर से मैंने निकाला। एक मीटिंग हमारी होती थी, आज भी वो सब माएँ मुझसे जुड़ी हुई हैं, उनको मेरे से बड़ी ज्यादा हिम्मत मिली है उन माओ को। तो ये हिम्मत, अपनी हिम्मत, हम हमारे अंदर जो हिम्मत होती है भी हमें दे देनी चाहिए ताकि वो हमसे कुछ सीख सकें। और जब एक गांव में जो एक बहू जैसे हम बन के जाते हैं ना, उसको वो उठने नहीं देते हैं, वो सोचते हैं कि नीचे ही रह तू, उठ ऊपर मत उठ। जब मैंने स्कूल में पढ़ाना शुरू किया तो मुझे बड़ा दबाने की कोशिश करी, बड़ी हिम्मत से मैं जाती थी स्कूल में पढ़ाने के लिए। पता ही नहीं बेटी आने के बाद में मेरे अंदर जब बेटी पैदा हुई तो इतना जोश हुआ, इसके आने के बाद में हर चीज किसी ने टोका कि तू स्कूल नहीं जाएगी, ये नहीं करेगी, वो नहीं करेगी, मैं करती गई, मैं करती गई, मैंने पीछे मुड़ के ही नहीं देखा। तो ये सब शायद बेटी की बदौलत मेरी लाइफ चेंज हुई है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।